दोस्तों, आज हम इस वीडियो में science के बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न के बारे में बात करने वाले हैं, जो कि सभी एग्ज़ामों में एसएससी, रेलवे, अन्य एग्ज़ामों में पूछे ही जाते हैं। तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो चलिए देखते हैं। यूरिया जो है अधिकतम मात्रा होती है मनुष्य के मूत्र में, अगर ऑप्शन है मूत्र में तो मूत्र में होता है। पेप्सिन का एक उदाहरण होता है एंजाइम। दूध में नहीं पाया जाता है भाई, विटामिन सी जो है दूध में नहीं पाया जाता है, क्योंकि विटामिन सी अगर पाया जाता है तो विटामिन सी के वजह से ही दूध फट जाता है। टॉक्सिन एक जहरीला पदार्थ है। एंजाइम की रचना होती है अमीनो अम्ल से, अमीनो एसिड से एंजाइम की रचना होती है। फलों और सब्जियों में विटामिन डी नहीं होता है, इसलिए कहते हैं ना कि सुबह में धूप जो होता है वो विटामिन डी देता है, तो इसलिए हमें लेना चाहिए जो डॉक्टर की सलाह होती है। मलेरिया का परजीवी है मादा एनाफिलिस मच्छर। मनुष्य के मस्तिष्क का वजन 1350 ग्राम से 1400 ग्राम होता है। ऊँट की गर्भावधि होती है 320 से 350 दिन, मतलब लगभग एक साल होता है। गाय तथा भैंस का गर्भावधि 280 दिन से 300 दिन, यानी लगभग जो है ती लगभग 9 से 10 महीने। पैतृकता सिद्धांत सिद्ध करने में सहायक होता है तो डीएनए और फिंगरप्रिंटिंग। दूध में पाए जाने वाली शर्करा जो है लैक्टोज होता है। मूत्र का निर्माण वृक्क में होता है। सबसे लंबा कृमि जो वर्म होता है तो वो टेप वर्म होता है। प्रकाश वर्ष मात्रक है दूरी का। तो ये थे science के बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि सभी एग्ज़ामों में पूछे ही जाते हैं, तो इन्हें याद कर लीजिए। तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, शेयर करें, हमें सपोर्ट करें। आज के लिए इतना ही, थैंक्स।